नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कहानी लेखन। कहानी का विषय है खरगोश की बुद्धिमानी, या फिर आपसे पूछा जा सकता है कि चित्र देखकर कहानी लिखिए, या फिर पूछा जा, जा सकता है कुछ शब्द दे दिए जाएँगे आपको प्रश्न पत्र में, उन शब्दों को जोड़कर आपको कहानी लिखना है। इससे संबंधित प्रश्न मध्य प्रदेश की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, इसलिए आपको ये वीडियो ध्यानपूर्वक देखना चाहिए। तो हम शुरू करते हैं कहानी। किसी जंगल में एक शेर रहता था। ये शेर किसी जंगल में एक शेर रहता था। वह प्रतिदिन कई पशुओं को मार डालता था। एक दिन सभी जानवर शेर के पास गए और शेर से कहा कि हम रोज आपके भोजन के लिए एक जानवर भेज देंगे। इस बात पर शेर मान गया। शेर के भोजन के लिए रोज बारी बारी से एक जानवर उसके पास जाने लगा। एक दिन खरगोश की बारी आई। वह शेर से बचने का उपाय सोचने लगा, यानी कि इस शेर के लिए बारी बारी से एक जानवर खाने को दिया जाता था इस शेर को, ठीक है ना। तो इसी प्रकार एक खरगोश की बारी आ गई तो उपाय सोचने लगा। वह जान बूझकर शेर के पास बहुत देर से गया। शेर ने उससे देर से आने का कारण पूछा तो खरगोश ने उसे बताया कि जंगल में एक दूसरा शेर उसे मिल गया था। शेर ने पूछा कि वह दूसरा शेर कहाँ रहता है? खरगोश ने बताया कि वह एक कुएँ में रहता है। ये कुआँ में। शेर के कहने पर खरगोश शेर को कुएँ के पास ले गया। शेर ने कुएँ में झांका तो उसे अपनी परछाई दिखाई दी। शेर ने परछाई को दूसरा शेर मान लिया। उसे मारने के लिए वह कुएँ में कूद पड़ा और मारा गया। देखा कैसा मूर्ख शेर था, ऐसे जंगल का राजा था, लेकिन चतुराई से इसे मार दिया गया। वहाँ से लौटकर खरगोश ने सब जानवरों को शेर की मौत का समाचार सुनाया। सभी जानवर यह सुनकर प्रसन्न हो गए। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि संकट में भी हमें हार नहीं मानना चाहिए, जैसे बाकी जानवरों ने मान ली थी, हथियार गिरा दिए थे उन्होंने, परंतु खरगोश बुद्धिमान निकला, उसने हथियार नहीं टेके, अपनी बुद्धिमानी से काम लिया और आतंकवादियों को मार गिराया, ठीक है ना। तो संकट के समय में भी हमें हार नहीं मानना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों।